नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Roshan Sah Studypoint पे। और आज की इस वीडियो में हम समझने वाले हैं 12th class economics का जो हमारा बुक है भारतीय अर्थव्यवस्था का विकास। इसका चैप्टर नंबर 4 रहेगा हमारा भारत में मानव पूंजी निर्माण। इसके ऊपर वैसे फर्स्ट पार्ट की वीडियो अपलोड, अपलोड कर चुका हूं। आप लोगों ने अगर फर्स्ट पार्ट की वीडियो को नहीं देखा है तो जरूर देखिए, वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो देखिए, फर्स्ट पार्ट में हमने मानव पूंजी निर्माण का अर्थ क्या होता है, मानव संसाधन क्या है, भौतिक पूंजी मानव पूंजी में क्या अंतर है और मानव पूंजी निर्माण की जो सोर्सेस है यानी कि जो स्रोत है उसके बारे में हमने समझ लिया था। आज की इस वीडियो की जो शुरुआत है, जो आपका जो सेकंड पार्ट की जो ये जो वीडियो है, इसमें सबसे पहले हम बात करें मानव पूंजी निर्माण का महत्व क्या है हमारे लिए। जैसे कि आपको पता है कि मानव पूंजी के लिए सबसे ज़्यादा, मानव पूंजी निर्माण में सबसे ज़्यादा योगदान है शिक्षा का, स्वास्थ्य का, है ना। क्योंकि एक शिक्षित व्यक्ति, एक स्वस्थ व्यक्ति अपने, अ, इकोनॉमी में ज़्यादा योगदान दे सकता है, इकोनॉमी के ग्रोथ में ज़्यादा योगदान दे सकता है, है ना। तो ये मानव पूंजी निर्माण का क्या महत्व है, देखिए सबसे पहले हम यहाँ पे बात करेंगे कि मानव पूंजी निर्माण जो है यानी कि एक स्किलफुल व्यक्ति है वो, उसका क्या महत्व है हमारे अर्थव्यवस्था में। तो सबसे पहले ये समृद्धि में सहायक होते हैं। अगर एक स्किलफुल व्यक्ति है, है ना, एक प्रशिक्षित कहीं ना कहीं जो श्रमिक है वो क्या करेगा, ज़्यादा बेहतर तरीके से काम करेगा, है ना। और ये कहीं ना कहीं हमारे आर्थिक योजनाओं को कारगर सिद्ध करने में योगदान देंगे। हम अगर कोई भी कार्यक्रम चलाते हैं उसको प्रशिक्षित मजदूर होंगे या प्रशिक्षित कोई भी व्यक्ति होगा वो ज़्यादा अच्छे से काम कर पाएगा। तो ये समृद्धि में सहायक होता है। इसके अलावा भौतिक पूंजी की उत्पादन क्षमता को बढ़ाते हैं, है ना। जो भौतिक पूंजी, जैसे कि अगर हम बात करें, आ, मशीनों की हम बात कर लेते हैं, तो अगर एक स्किलफुल व्यक्ति है, है ना, एक कुशल कारीगर है, वो ज़्यादा अच्छे से मशीनों का इस्तेमाल करेगा और वो उत्पादन को और बेहतर करेगा कहीं ना कहीं। तो भौतिक पूंजी की जो उच्च उत्पादकता है उसको बढ़ावा देता है ये मानव पूंजी निर्माण, है ना। यानी कि एक कुशल कारीगर ज़्यादा अच्छे से मशीनों का इस्तेमाल करेगा, वो उत्पादन को बढ़ा सकता है। इसके अलावा समानता तथा सहभागिता की उच्च दर, जो पुन-, अ, मानव पूंजी निर्माण है वो समानता को भी बढ़ावा देता है। कैसे? तो मानव पूंजी निर्माण के तहत क्या होता है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शिक्षित करते हैं, प्रशिक्षण देते हैं, उनको, अ, स्वास्थ्य सुविधाएं उपलब्ध कराते हैं, जिससे कि क्या होगा, सभी जो मजदूर है, कारीगर है या को, कोई भी है, वो ज़्यादा क्या हो जाएंगे, कुशल हो जाएंगे काम को करने के लिए, है ना। तो इससे समानता में भी वृद्धि होगी और सामाजिक समानता की स्थापना हो सकती है। तो ये सारे पॉइंट्स आप बताएंगे कि इसमें मानव पूंजी निर्माण का क्या महत्व है उसमें। अब हम अगला टॉपिक समझने वाले, भारत में मान-, मानव पूंजी निर्माण की समस्याएं क्या है, है ना। आ, तो सबसे पहली समस्या इसमें अगर हम समझेंगे तो है बढ़ती हुई जनसंख्या। देखिए, हम स्वास्थ्य सुविधाएं उपलब्ध करा रहे हैं लोगों के लिए, हम सफाई की सुविधाएं उपलब्ध करा, करा रहे हैं, इसके अलावा अस्पताल, है ना, एजुकेशन प्रोवाइड करा रहे हैं, लेकिन यहाँ पे क्या है, जनसंख्या बहुत तेज गति से बढ़ रही है।
और हम प्लान्स ला रहे हैं लोगों के लिए, हम काम तो अच्छा कर रहे हैं, लेकिन जनसंख्या सभी मेहनत पे पानी फेर दे रहा है, क्योंकि जनसंख्या बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है और जो उपलब्ध संसाधन है वो लगातार कम होते जा रहे हैं, है ना। हम स्कूल खुलवा रहे हैं लेकिन स्कूल में बच्चों की संख्या लगातार बढ़ रही है। हम आ, हम हॉस्पिटल की स्थापना भी कर रहे हैं लेकिन हॉस्पिटल में मरीजों की संख्या लगातार बढ़ रही है। तो जनसंख्या को कंट्रोल करना होगा, है ना। तो भारत में मानव पूंजी निर्माण की सबसे बड़ी सं, जो समस्या है वो है बढ़ती हुई जनसंख्या, जिससे संसाधन लगातार कम होते जा रहे हैं, संसाधन लोगों के लिए कम बढ़ रहे हैं। इसके अलावा दूसरा पॉइंट है प्रतिभा पलायन। प्रतिभा आपको पता है, प्रतिभा मतलब क्या होता है, जिसके अंदर कोई स्किल है, कुछ कौशल है, वो प्रतिभा फुल इंसान माना जाएगा, है ना, उसके अंदर प्रतिभा है। तो होता क्या है कि भारत में एक व्यक्ति है जिसने स्टडी की, है ना, पढ़ाई कर लिया, सारी डिग्री वगैरह ले ली, और उसके बाद जब काम करने की बारी आई ना तो कहीं और निकल लिया वो, है ना, वो विदेशों में चला गया, वो अमेरिका चला गया, लंदन चला गया, किसी और दूसरे देश में चला गया। तो ये क्या है, एक तरीके से जो स्कूल स्किलफुल व्यक्तियों को हम लगातार खो रहे हैं, है ना, प्रतिभा पलायन हो रहा है, भारत से चीज़ों को सीख के लोग दूसरे देश में जाकर नौकरियाँ कर रहे हैं, जो कि सही नहीं है। इसके अलावा तीसरा है त्रुटिपूर्ण मानव शक्ति नियोजन। मतलब भारत में मानव शक्ति जो है उसका नियोजन सही से नहीं हो रहा है, उसका इस्तेमाल सही से नहीं हो रहा है, है ना। बहुत सारे आप देखेंगे कि जो ग्रेजुएट लोग हैं ना, वो भटक रहे हैं इधर उधर, उनका सही से इस्तेमाल नहीं हो रहा है। यानी कि जो मतलब जितना हमारे को श्रमिकों की ज़रूरत है या जितना हमारे को मानव शक्ति की ज़रूरत है और जितना आ, उनकी पूर्ति है, उसके बीच में कोई नियोजन नियोजित तरीके से संतुलन नहीं बनाया जा पा रहा है, है ना, उनको रोजगार नहीं दिया जा पा रहा है। तो ये भी एक बहुत बड़ी समस्या है। इसके अलावा चौथा पॉइंट आप बता सकते हैं, प्राथमिक क्षेत्र में काम के दौरान प्रशिक्षण का अभाव। अब प्राथमिक क्षेत्र आपको पता है, प्राथमिक क्षेत्र यानी कि जो कृषि से संबंधित है, है ना। अब कृषि कोई व्यक्ति कर रहा है तो कृषि करने के दौरान क्या उसको ट्रेनिंग दी जा रही है? नहीं दी जाती, किसी काम की ट्रेनिंग नहीं दी जाती। वो परंपरागत तौर पे लगे हुए खेतों में, दादा परदादा कर रहे थे, उन्होंने भी करना स्टार्ट कर दिया, उनको कोई ट्रेनिंग नहीं दी गई दी गई खेती करने के लिए। उसके लिए भी भाई ट्रेनिंग चाहिए ना, अच्छा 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 नॉलेज होगा उसके पास खेती करने का तो ज़्यादा उत्पादन करेगा, है ना। लेकिन ये चीज़ भारत में नहीं होता है। तो ये सारे पॉइंट्स आप बता सकते हैं किसमें, भारत में मानव पूंजी निर्माण की जो समस्या है उसमें। मैं उम्मीद करता हूँ आपको सभी पॉइंट समझ में आ गया होगा। अब हम थोड़ा सा एजुकेशन सेक्टर की बात कर लेते हैं, है ना। शिक्षा का जो क्षेत्र है उसकी हम बात कर लेते हैं। तो इसमें हम सबसे, आपको पता है कि मानव पूंजी के लिए भाई, मानव पूंजी निर्माण के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है एजुकेशन, है ना। एजुकेशन और हेल्थ सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ पे हम इस चैप्टर में बात करने वाले हैं एजुकेशन के बारे में। देखिए एजुकेशन का महत्व क्या है और उसका उद्देश्य क्या है, सबसे पहले हम उसकी बात कर रहे थे। तो आपको पता है कि भाई एजुकेशन जो है वो नागरिकों को एक जिम्मेदार नागरिक बनाता है, है ना। दूसरा पॉइंट आप बता सकते हो कि भाई ये विज्ञान और प्रौद्योगिकी को बढ़ावा देता है। आप शिक्षित होते हैं, आप साइंस के बारे में पढ़ते हैं, आप टेक्नोलॉजी के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, है ना, शिक्षा के माध्यम से।
इसके अलावा यह देश के सभी प्रदेशों के प्राकृतिक तथा मानवीय संसाधनों के उपयोग में सहायक होता है। भाई हमारे देश में जो भी संसाधन है उसका इस्तेमाल हम कैसे करें, है ना, उसके उपयोग के लिए कहीं ना कहीं सहायक है। शिक्षा, शिक्षा के माध्यम से ये सब हो सकता है। इसके अलावा यह लोगों के मस्तिष्क का विकास करता है, आपके सोचने समझने की शक्ति का विकास करता है। इसके अलावा पांचों पॉइंट आप बता सकते हैं कि समृद्धि तथा विकास की प्रक्रिया में लोगों को क्या करता है, सहभागी बनाता है, मतलब पार्टिसिपेट करेंगे सभी लोग। अगर आप शिक्षित होंगे, आप समझदार होंगे तो समृद्धि की प्रक्रिया में आप पार्टिसिपेट करेंगे, है ना, और ये क्या है, आर्थिक विकास में सहायक होगा। इसके अलावा यह नागरिकों को सांस्कृतिक स्तर को उच्च बनाने में सहायक होता है, मतलब हमारी संस्कृति को और बेहतर बनाने में शिक्षा क्या है, सहायक है। इसके अलावा यह मानवीय अस्तित्व को विकसित करती है। ठीक है, तो ये सारे एजुकेशन के महत्व में ये पॉइंट्स आप बताएंगे। अब हम बात करेंगे भारत में शिक्षा पर खर्च के बारे में कि भाई भारतीय सरकार ने आ, मतलब कितना खर्च करने की बात कही है और इस समय जीडीपी का कितना जो प्रतिशत है वो हम एजुकेशन पे खर्च करते हैं। तो देखिए, शिक्षा पर अगर हम सरकारी व्यय की बात करें तो शिक्षा आयोग आ, की अगर हम सिफारिश की बात करें उन्नीस सौ चौंसठ से छियासठ की जो सिफारिश थी उसके अनुसार ये कहा गया था कि भाई हमें ना अपने जीडीपी का लगभग छः प्रतिशत छः परसेंट हमें क्या करना चाहिए, एजुकेशन सेक्टर पे खर्च करना चाहिए। ये बात कही गई थी। कब कही गई थी? उन्नीस सौ चौंसठ से छियासठ की जो हमारी शिक्षा आयोग की जो सिफारिश थी उसमें कही गई थी। उन्नीस सौ निन्यानवे में भारत सरकार ने तपस मजुमदार कमेटी का गठन किया था, जिसके आ, जिसने यह अनुमान लगाया था कि छः से चौदह वर्ष के जितने भी वर्ष की आयु के जो बच्चे हैं उन आ, को उनको मतलब उनको शिक्षा के अंतर्गत लाने के लिए सरकार को दस वर्ष में कम से कम एक आ, मतलब one point three seven lakh crore रुपए खर्च करना चाहिए। अगर वो सभी भारत के जो भी छः से लेकर चौदह वर्ष के जो आयु के बच्चे हैं और उनको अगर दस वर्ष में अगर दस वर्ष तक उनको शिक्षित करना चाहती है, लगभग ये डाटा जो बता रहा हूँ उन्नीस सौ अंठानवे से लेके दो हज़ार छः है ना, छः सात तक की टोटल दस वर्ष की बात की जा रही है इसमें। तो इस दौरान दस वर्ष में कम से कम कितने पैसे खर्च करना होगा सरकार को? वन पॉइंट थ्री सेवन लाख करोड़ रुपए खर्च करना चाहिए। ठीक है, वैसे ऐसा हुआ नहीं है। देखो मैं आपको डाटा बता देता हूँ, जैसे कि अभी हमने ये कहा कि भाई शिक्षा जो शिक्षा आयोग की जो सिफारिश है उसके तहत लगभग छः परसेंट जी डी पी का जो छः परसेंट है वो शिक्षा पे व्यय होना चाहिए, लेकिन ऐसा हो नहीं रहा है। लगभग फोर से फाइव प्रतिशत मतलब परसेंट जो है वही शिक्षा पे खर्च कर रही है हमारी जो सरकार है। ठीक है, तो अब हम ये समझते हैं कि भारत में शिक्षा अभी भी एक चुनौतीपूर्ण समस्या क्यों है। ठीक है, इसमें सबसे पहला पॉइंट बताएंगे निरक्षर व्यक्तियों की बड़ी संख्या। भारत में ना अभी भी बहुत सारे लोग निरक्षर है। निरक्षर यानी कि जो ना कोई शब्द लिख सकते हैं, ना अपना नाम लिख सकते हैं, ना पढ़ सकते हैं। और ऐसे जो मतलब आबादी की अगर मैं बात करूँ, संख्या की बात करूँ तो छत्तीस करोड़ जो आपके बुक में जो डाटा दे रखा है उसके अकॉर्डिंग छत्तीस करोड़ लोग अभी भी अनपढ़ है।
इसके अलावा सेकंड पॉइंट आप बताएंगे अपर्याप्त व्यावसायीकरण। आपको पता है कि भारत में ना व्यावसायिक शिक्षा का बहुत अभाव है भाई, बस डिग्री ली जाती है, है ना। बोलते हैं, आप सुना होगा कि भाई बीए पास करके मैं रिक्शा चला रहा हूँ या फिर वगैरह वगैरह, आपने सुना होगा बहुत कुछ। तो ऐसा क्या है भाई, इसमें व्यावसायीकरण नहीं हुआ शिक्षा का, मतलब आ, ऐसी शिक्षाएं नहीं दी जा रही है जिससे कि लोगों को रोजगार मिल सके, सिर्फ डिग्री दी जा रही है, ठीक है। इस वजह से आप देखेंगे कि बहुत सारे ग्रेजुएट लोग भी बेरोजगार घूम रहे होते हैं। इसके अलावा लिंग भेद, तीसरा पॉइंट लिंग भेद। भाई लिंग के आधार पर बहुत ज़्यादा भेदभाव होता है, सिर्फ बालकों को पढ़ाना पसंद करते हैं भाई अपने देश में, बालिकाओं को नहीं। और बहुत सारे बालिकाएं तो भाई अधूरा शिक्षा प्राप्त करके छोड़ देती है, मतलब टेंथ क्लास कर लिया या ट्वेल्थ क्लास कर लिया, उसके बाद उनके हाथ पीले करवा दिए जाते हैं, उनकी शादी करवा दी जाती है, उसके बाद ससुराल वाले नहीं पढ़ाना चाहते उनको, है ना। इसके अलावा ग्रामीण पहुंच का निम्न स्तर, आपको पता है कि भाई ग्रामीण क्षेत्र में शिक्षा का पहुंच जो है बहुत ही निम्न है, बहुत ही कम आपको स्कूल कॉलेज ग्रामीण क्षेत्र में नज़र आ जाएंगे, तो ये भी बहुत बड़ी कमी है। इसके अलावा निजीकरण हो रहा है भाई शिक्षा का, है ना। फिफ्थ पॉइंट बताएंगे निजीकरण, यानी कि बहुत सारे निजी स्कूल कॉलेज खुल रहे हैं जिन्होंने फ़ीस को बहुत ज़्यादा हाई कर रखा है, और वो सुविधाएं तो देते हैं लेकिन फ़ीस बहुत ज़्यादा है, इस वजह से जो गरीब बच्चे हैं वो इन निजी स्कूलों में नहीं पढ़ सकते हैं, है ना। तो एक पॉइंट ये भी बता सकते हैं। इसके अलावा छठा पॉइंट है शिक्षा पर कम सरकारी खर्च। जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो शिक्षा आयोग का जो रिपोर्ट था आपका उन्नीस सौ चौंसठ वाली, उसमें ये कहा गया था कि छः प्रतिशत कम से कम जीडीपी का खर्च होना चाहिए, लेकिन चार से पाँच परसेंट ही हो पाता है, सरकार कर पाती है, कई बार इससे भी कम होता है। तो ये भी एक बहुत बड़ी समस्या है भारत में शिक्षा की, है ना। तो उम्मीद करता हूँ कि इस चैप्टर में जितने भी टॉपिक आपको समझाया गया है समझ में आ गया होगा, ठीक है। लगभग सभी टॉपिक को मैंने कवर करने की कोशिश की है। बाकी भाई इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि हमारे चैनल पे आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे, ठीक है। बाकी कोई डाउट हो आप कमेंट में बता सकते हैं, बहुत सारे बच्चों की कमेंट का रिप्लाई मिलता है। बाद बाकी आप चाहे तो इंस्टाग्राम पे मेरे से बात कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, वहाँ पे आपको मेरा नंबर मिल जाएगा, कॉल भी कर सकते हो भाई, ठीक है। ये भी ऑप्शन खुला हुआ है। तो चलिए फिर मिलते हैं फिर आप लोगों से अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, आप सभी अपना ख्याल रखें।